यह दुनिया अजब गजब बातें और रहस्यों से भरी हुई है। कई बार तो ऐसी ऐसी जानकारी मिलती है कि उस पर हैरत करें या विश्वास समझ नहीं आता है। आज भी हम आपको कुछ ऐसे ही दिलचस्प बातों से रूबरू कराने जा रहे हैं। हम आपको भारत के कुछ ऐसे रहस्यमय गांव के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में आपने शायद ही कभी सुना हो। मलाना हिमाचल का एथेंस, हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में बसा है मलाना गांव। यह गांव अपने आप में काफी रहस्यमय और दिलचस्प है। सबसे पहली बात, आपको यहाँ पर कुछ भी छूने की इजाजत नहीं है। जी हाँ, सही सुना अपने, आप यहाँ कुछ भी छू नहीं सकते। अब इसके पीछे की वजह भी जान लीजिए। दरअसल मलाना निवासी अपने आप को सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। ऐसे में किसी बाहरी इंसान अगर उनके मंदिर, घर, यहाँ तक कि दुकानों को भी छू लिया तो वह उस पर एक हजार से दो हजार तक का जुर्माना लगा देते हैं। यहाँ की निवासी भारत का संविधान भी नहीं मानते। इनके अपने सदन है और उसके अपने नियम कानून है जिसका वो बेहद सख्ती से पालन करते हैं। इनका कहना है कि नियम तोड़ने से हमारे देवता नाराज हो जाएंगे, जिससे पूरा गांव तबाह हो जाएगा। गांव वाले जमदग्नि ऋषि की पूजा करते हैं। इस गांव के इतिहास के मुताबिक जमदग्नि ऋषि ने ही इस गांव के नियम कानून बनाए थे। इस गांव का लोकतंत्र दुनिया का सबसे प्राचीन लोकतंत्र में से एक है। ऐसा माना जाता है कि जमदग्नि ऋषि को आर्यों से भी पहले से पूजा जा रहा है। उनका उल्लेख पुराणों में भी आता है। अब कुछ और दिलचस्प बातें। यहाँ के लोग खुद को आर्यों का वंशज मानते हैं, लेकिन एक अन्य परंपरा के अनुसार वह खुद को इस सिकंदर का वंशज मानते हैं। गांव वालों के मुताबिक जब सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया तो उसके कुछ सैनिकों ने सेना छोड़ दी और यहाँ आकर बस गए। वहीं यह साल में एक बार फागली उत्सव मनाया जाता है, जिसमें यह लोग मुगल सम्राट अकबर की पूजा करते हैं। यहाँ आने वाले टूरिस्टों को गांव में रुकने पर मनाही है। वह लोग गांव के बाहर टेंट में रह सकते हैं। यहाँ की भाषा भी कुछ अलग है। यहाँ की बोली में आपको ग्रीक, संस्कृत और तिब्बत की कई बोलियों का मिश्रण मिलेगा, जो आसपास की किसी भी बोली भाषा से मेल नहीं खाती। टिल्टेपक, जहाँ इंसान से लेकर पशु पक्षी तक सब है अंधे। भारत में एक गांव है टिल्टेपक, जहाज जोपोटेक नाम की जनजाति रहती है। इस जनजाति के सभी लोग अंधे हैं। इतना ही नहीं, यहाँ की जानवर से लेकर पक्षी तक सबकी आंखों की रोशनी खत्म हो चुकी है। दरअसल यहाँ पैदा होते वक्त तो सभी बच्चे सही सलामत और स्वस्थ होते हैं, मगर कुछ दिन बाद ही वह दृष्टिहीन हो जाते हैं। यहाँ के निवासी अपने इस अंधेपन के पीछे की वजह एक श्रापित पेड़ को मानते हैं। उनके मुताबिक लावजुएला नाम के इस पेड़ को देखने के बाद इंसान से लेकर जानवर तक सब अंधे हो जाते हैं। हालांकि वैज्ञानिकों ने इस कारण को नकारते हुए बताया कि यहाँ के अंधेपन की पीछे की वजह एक खास किस्म की काली मक्खी है जो काफी जहरीली होती है और इसके काटने पर उसका जहर शरीर में फैल जाता है, जिसका सबसे पहला असर आंखों की नसों पर पड़ता है, जिससे जानवर हो या इंसान वह जल्दी अंधे हो जाते हैं। इस गांव की एक और खास बात है, यहाँ किसी भी घर में खिड़कियां नहीं है। इस गांव में तकरीबन सत्तर झोपड़ियां हैं जिसमें करीब तीन सौ लोग रहते हैं, लेकिन किसी भी घर में कोई खिड़की नहीं है। इसके पीछे की वजह भी इनकी अंधापन है। आंखों की रोशनी चले जाने के बाद इन्हें सूरज की रोशनी से कोई फर्क नहीं पड़ता है, जिस कारण यहाँ की किसी झोपड़ी में कोई खिड़की नहीं है। कुलधरा रहस्यों में लिपटा एक वीरान गांव राजस्थान अपने आप में कई तरह के रहस्यों को समेटे हुए हैं। इसी में से एक है जैसलमेर का कुलधरा गांव। करीब एक सौ सत्तर साल पहले इस गांव के सभी निवासी रातों रात इस गांव को छोड़कर चले गए। इस गांव के वीरान होने के पीछे दो कहानियां प्रचलित है। पहली की यहाँ के शासक सालम सिंह की बुरी नजर गांव की एक खूबसूरत लड़की पर पड़ गई। वो जबरदस्ती उस लड़की पर शादी करने का दबाव बनाने लगा। हालांकि गांव के लोगों में अपने सम्मान और गौरव के खिलाफ इस तरह की शादी मंजूर नहीं थी। ऐसे में गांव के मुखिया ने फैसला लिया कि वह रातों रात इस गांव को छोड़कर चले जाएंगे। जाते वक्त उन्होंने इस गांव को श्राप दिया कि इस जगह पर कभी भी कोई बस नहीं पाएगा। वहीं दूसरी कहानी के मुताबिक यहाँ का शासक सालम सिंह ब्राह्मणों पर बहुत अत्याचार करता था। उसके अत्याचारों से दुखी होकर ब्राह्मणों ने गांव छोड़ने का फैसला किया, लेकिन जाते वक्त उन्होंने गांव को श्राप दे दिया कि इस जगह पर कोई भी बस नहीं पाएगा। खैर कहानी जो भी सच्ची हो, लेकिन यह तो सच है कि इस जगह पर आज तक कोई और बस नहीं पाया। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज इस वीडियो को शेयर करें अपने फैमिली और दोस्तों के साथ, और अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें। मिलते हैं अब एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।